Hello everyone good morning all और सुबह के नाइन फोर्टी हो रहे हैं। नौ बजे आना था वीडियो, लेकिन हमारे यहाँ लाइट चली गई। संडे स्पेशल कटौती, लाइट ही चली गई और रूम में अंधेरा था। अभी लाइट आई है तो मैंने सोचा भाई जीजी तड़प रही होगी, पादे माँ भी तड़प रही होगी, रिप्लाई चाहिए ना। वो लोग को कम्युनिटी कम्युनिटी भी तो लगाना है। और एक साल बाद, लगता एक साल या छः सात महीने बाद जीजी फिर से अकड़ में आ गई। जीजी तुम मानती तो हो ये बात कि तुम जहाँ पर भी हो सिक्सटी थाउज़ेंड या जो भी हो, सिर्फ़ सिर्फ़ मेरी बदौलत पहुँची थी तुम, सिर्फ़ मेरी बदौलत। और इसने अब छत्तीस चैनल भले ही बना लिए हैं, इसके खुद के हमारे सब्सक्राइबर तो छोड़ो, इसके खुद के सब्सक्राइबर इसमें नॉट इंटरेस्टेड, लीस्ट इंटरेस्टेड, इसको देखना तक नहीं चाहते, क्योंकि ये एक नंबर की झूठी फ्रॉड नल्ली है, ठीक है। और एफआईआर ये वो कर ले भाई, तो अपनी मन की तसल्ली कर ले। टू क्रिएटर, एक का तो तुम मेरा नाम डिस्प्ले कर रही है, मैं इस पर भी तेरे ऊपर लीगल एक्शन लूँगी, तू बस उस कम्युनिटी को लगाए रहे, तेरे पर तो मैं लीगल एक्शन कैसे होता है ना, तू सिर्फ हवा फायर करती है। तुझे मैं असलियत में बताऊंगी कैसे किया जाता है, क्योंकि क्या था ना, तू पढ़ाई लिखाई की उम्र में भाग भुगा के शादी कर ली, माँ बाप की इज्जत को कलंक लगा दिया है ना, बाप भाई मतलब नहीं रखते हैं, ठीक है, माँ का दिल पसीजता है तो वो भले ही आ जाती हो। गुरु क्या होता है तुझे वो भी नहीं मालूम, गुरु को भी तूने फंसा के शादी कर ली। हाँ, पूरे जहाँ तू रहती है ना, तेरी पड़ोसी भी हमारे कांटेक्ट में है, वहाँ पे तू एक नंबर की बदन बदनाम बदनाम औरत है। मोहल्ले के हर किसी घर से इसने उधार बाड़ी ले रखा है, सबसे उधार मांगती है, कोई कुछ काम के लिए जाता है तो तुरंत पैसे मांगती है। और यहाँ पर भी आप इसकी कम्युनिटी ज़रा <laughs> पढ़ लो और इसका वीडियो देख लो, कॉम्पेंसेशन मिलता है। अरे यार, तेरे पैंतीस लाख ये तूने दो साल से जो तू टट्टी खा रही है, तेरे पैंतीस लाख उससे इकट्ठे नहीं हो पाए क्या? दो साल से तूने झक मारा है वाईटी पे, लिविंग स्टैंडर्ड तो तूने हाई कर लिया, लेकिन अपनी बेटी के इलाज के लिए नहीं बचा पाई बेचारी बंदी, क्या करे, है ना। तो अब बेचारी लोगों पे लीगल एक्शन करेगी, लोगों के ऊपर नौटंकी करेगी और कॉम्पेंसेशन से पैसे वो करेगी। बड़ी फुर्सत है यार, बड़ी फुर्सत है। इतनी फुर्सत उसी को हो सकता है जिसके लिए दुनिया में बाप भैया ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, सबसे बड़ा वाईटी है इसके लिए। वाईटी से दाल ली गली। अब क्या है ना, आप लोग भी देख रहे हो, कुछ दिनों से मेरे वीडियोस भी नहीं आ रहे रेगुलर, मेरे पास टाइम की बहुत कमी है। क्या होता है, बहुत सारे लोगों को सोचना ऐसा रहता है, बस बैठ गई, वीडियो चालू कर दिया, ना एडिटिंग करना ना कुछ, आके बोल दिया। पर जो बोलते हैं ना, उसके पीछे भी दुनिया भर की चीज़ें देखते हैं, उसके बाद बोलते हैं, बिना उसके नहीं बोलते हैं, बिना एविडेंस के नहीं बात करते हैं, ठीक है। लेकिन ये पता है इसका चैनल मेरे बिना चल नहीं रहा है, बेचारी बड़ी परेशान है, इसका चैनल ही नहीं चल रहा है, इतनी हैरान परेशान है। तो इसीलिए इसने सोचा अब मैं ये publicity stunt करूँ। और तेरी पदौड़ी अम्मा ने जो वो सील दिखा रही है ना, मैं तेरे को एक, एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ, इसके आगे मैं कुछ भी नहीं बोलूँगी, समझदार को इशारा काफ़ी है। हमारे यहाँ भी टेस्ट ख़त्म हुआ, पी टी वन टेस्ट ख़त्म हुआ, हम लोगों ने रिज़ल्ट तैयार किया। अब पॉसिबल तो नहीं है कि प्रिंसिपल इतने सारे रिज़ल्ट में साइन करेगा, तो हर क्लास टीचर को सील दे दी गई थी, प्रिंसिपल सिग्नेचर की सील पकड़ा दी गई थी। अब क्लास टीचर उस सील से लगा रही थी। अब मैं चाहूँ, मैं कुछ भी स्कूल की तरफ से एक नौटंकी प्रिपेयर कर लूँ, टाइपिंग करा के प्रिंसिपल की सील लगा दूँ और यहाँ पे वाई टी पे लगा दूँ, देखो तो मैडम जी पचास सौ रुपये की सील मिल जाती है, बन जाती। पदौड़ी अम्मा तुम भी सुन लो, मेरा एड्रेस जो तू दिखा रही है ना नौटंकी बाज औरत, तू भी कहाँ रहती है, कौन से फ्लोर पे रहती है, क्या करती है, सब हमको भी मालूम है, ठीक है। और जिसके जो तेरी वो है ना परवीन बॉबी, परवीन बॉबी है ना, बॉबी जी, तो बॉबी जी ने मुझे क्या बोला था, जो तुझे सलाह दे रही है ना आज बैठ के, उसने मुझे भी सलाह दी थी जब मेरे वो, और परवीन बॉबी जी आप भूल गई हैं, सबसे ज़्यादा गालियाँ ढक्कन को आप ही देती थी, वो रिकॉर्डिंग्स है मेरे पास भी, है ना, और जिन जिससे भी तूने दिया था और लोगों को, उनके पास भी रिकॉर्डिंग है। खैर तुमसे तो तुम्हारे ही बेटा बहू परेशान होके चले गए, तो अब मैं उसके लिए क्या बोलूँ, मैं किसी पर्सनल किसी पे जाना नहीं चाहती हूँ, ये इनका फैमिली इशू है। लेकिन ये जो परवीन बॉबी है ना, इसने मुझे कांटेक्ट करा था, बोला था कि ना ये लोग आपकी बीमारी का मजाक उड़ा रहे हैं, आपकी दवाई के लिए ऐसा बोल रहे हैं वैसा बोल रहे हैं, तो ना मेरा भाई बहुत बड़ा वकील है, तो बड़ा वकील नहीं वकील है, तो आप केस ठोक दो, ढक्कन पे केस ठोक दो। मैंने बोला क्यों ठोक दूँ भाई, तो बोल रही अरे ठोक दो, मानहानि का केस कर दो, तुम्हें कभी आना भी नहीं पड़ेगा, तुम्हें आना भी नहीं पड़ेगा, तुम्हें कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, केस चलता रहेगा, और जब तुम जीत जाओगी ना कॉम्पनसेशन मिलेगा, एक दो लाख रुपए मिलेंगे। तो मैंने ये बोला कि यूट्यूब की लड़ाइयों में मैं ये पचड़ेबाजी मेरे पास फुर्सत नहीं है, ठीक है, किसी को हैरस करने का और केस करने का। हम वाईटी पे समझाते हैं, लोगों को समझ में आ गया तो ठीक है, वाईटी की लड़ाई वाईटी तक सीमित है। तो वो बॉबी जी है ना, उसको मेरे को आज तक ये क्लियर ही नहीं हुआ भाई।
कुछ नहीं समझ में आया उस औरत को मुझसे किस बात की चुल हुई, मुझे नहीं समझ में आया। मेरे साथ थी, सब था, फिर उसके बाद इसको क्या दिक्कत हुई नहीं मालूम। अच्छा, वीडियो मैं ज़रा बड़ा नहीं बनाना चाहती हूँ, इसका मैं सेकंड पार्ट करती हूँ, इसको यहीं पे एंड करती हूँ। अभी मैं सेकंड पार्ट भी अपलोड करूँगी।